नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग सभी। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोग अच्छे होंगे और अपने अपने भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे होंगे। दोस्तों हम लोगों ने एक सीरीज स्टार्ट किया है जिसमें हम लोग कॉम्पिटिटिव मैथ के one by one question solve करते हैं। दोस्तों ये आप लोगों के लिए हेल्पफुल साबित हो, इसीलिए हम लोगों ने ऐसा किया है, जिससे आप लोग कोई भी एक one by one question solve अगर सर्च करना चाहते हैं तो आप लोगों को थंबनेल पर पहले ही दिख जाएगा, ठीक है। और उससे आप लोग देखकर उस तरीके के सारे क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। आइए दोस्तों हम लोग देखते हैं कि हम लोगों का क्वेश्चन क्या है। दोस्तों हम लोग का क्वेश्चन है, किसी वस्तु के भाव में 25% की कमी हो गई, ठीक है। कोई भी वस्तु है उसका जो है प्राइस 25% कम हो गया दोस्तों, किंतु वस्तु की दैनिक बिक्री में 30% की वृद्धि हो गई, ठीक है। जो पर डे उसकी बिक्री होती थी उसमें 30% की वृद्धि हो गई दोस्तों, और उसके प्राइस में 25% की कमी हो गई, ठीक है। तो परिणाम स्वरूप दैनिक बिक्री से प्राप्त धनराशि में होगी, मतलब कितनी वृद्धि या कमी होगी ये हम लोगों को पता करना है, ठीक है। दोस्तों ये भी जो है उसी तरीके का है, दाम गुणे बिक्री, तो हम लोगों का टोटल धनराशि पता चल जाएगा। हम लोग को पता है दोस्तों 25% बराबर होता है एक बटे चार, ठीक है। और वृद्धि या कमी यानी कि कमी है दोस्तों तो चार से तीन हो जाएगा, तीन बटे चार, एक बटे चार लिखा यानी कि एक की कमी चार में, ठीक है, तीन बटे चार हो जाएगा। और तीस परसेंट बराबर दोस्तों आप लोगों को पता होगा कि तीन बटे दस होता है। दोस्तों दस परसेंट बराबर एक बटे दस होता है, तो तीस परसेंट बराबर तीन बटे दस होगा, ठीक है। और इसमें क्या करना है, इसमें वृद्धि करना है, ठीक है। तो वृद्धि का मतलब दोस्तों दस में तीन की वृद्धि यानी कि तेरह बटे दस यहाँ से हम लोगों को मिलेगा, ठीक है। तो हम लोगों ने दोस्तों परसेंटेज को फ्रैक्शन में चेंज कर लिया है, अब हम लोगों को केवल क्वेश्चन के अनुसार सॉल्व करना है, ठीक है। तो यहाँ से दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर इनिशियल हम लोग लिखेंगे, यहाँ पर फाइनल लिखेंगे, ठीक है। और यहाँ से जो है प्राइस होगा और यहाँ पर जो है दोस्तों बिक्री होगी, ठीक है, सेल, ठीक, यहाँ पर सेल होगी, ठीक। तो दोस्तों प्राइस में क्या हुआ है, 25% की कमी यानी कि चार से तीन हो गया है, और बिक्री यानी कि दोस्तों सेल में जो है दस से तेरह हो गई है, ठीक है। तो यहाँ से हम लोगों को जो है टोटल धनराशि पता चलेगी, तो चार दहाम चालीस हो जाएगा दोस्तों ये, और तेरह तिया उनतालीस हो जाएगा, यानी कि दोस्तों जो है टोटल उसको पैसा क्या शुरुआत में चालीस रेशियो मिलता था और बाद में उसका उनतालीस रेशियो हो गया, यानी कि उसमें कमी आई है। और कितने की कमी आई है दोस्तों? एक की कमी आई है चालीस के रिस्पेक्ट में, ठीक है। चालीस के रिस्पेक्ट में एक की कमी आई है, गुणे सौ कर देंगे तो हम लोग को परसेंटेज पता चल जाएगा। तो दोस्तों हम लोगों को पता है कि एक बटे बीस बराबर होता है हम लोगों का पाँच परसेंट दोस्तों, ठीक है। एक बटे बीस बराबर हम लोगों का होता है पाँच परसेंट। जैसा कि आप लोगों को पता है कि कि एक बटे पाँच बराबर होता है बीस परसेंट, ठीक उसी तरीके से ये पाँच परसेंट है दोस्तों। जिस तरीके से एक बटे पाँच बराबर होता है बीस परसेंट, उसी तरीके से एक बटे बीस बराबर होता है पाँच परसेंट, ठीक है। जस्ट उल्टा रहता है हमेशा, तो ये आप लोगों को याद रखना, ठीक। लेकिन यहाँ पर हम लोगों को क्या दिया गया, एक बटे चालीस, ठीक है। तो एक बटे चालीस जो होगा वो एक बटे बीस का जो है बटे दो कर दिया है, मतलब आधा कर दिया। एक बटे बीस का आधा जो है एक बटे चालीस है। तो इसी तरीके से दोस्तों यहाँ पर जो है पाँच पाँच परसेंट का आधा हो जाएगा, पाँच परसेंट बटे दो हो जाएगा, यानी कि हम लोगों को यहाँ पर ढाई परसेंट मिलेगा, ठीक है, ढाई परसेंट। तो उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को पता चल गया होगा। और वो भी क्या है, कमी है, ठीक है, ढाई परसेंट लेस, शुरुआत से जो है इनिशियल से जो है फाइनल में लेस होगा, ठीक है। तो उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा और आप लोगों को पसंद आया होगा दोस्तों हम लोगों का प्रयास। तो प्लीज़ वीडियो को दोस्तों लाइक करिएगा और हम लोगों का सहयोग करने के लिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का हृदय से धन्यवाद। मिलेंगे अगले वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद।